C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए उर्दू की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए उर्दू की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का दूसरा सबक।
सबक दो, Aitbaar. मुसन्निफ Sudarshan. सफ़ा नंबर सात। माँ को अपने बेटे और ज़मींदार को अपने लहलहाते हुए सरसब्ज़ व शादाब खेत देखकर जो खुशी होती है, वही खुशी Baba Bharti को अपना घोड़ा देखकर होती थी। ये घोड़ा बड़ा खूबसूरत था। इसके मुकाबले का घोड़ा सारे इलाके में न था। Baba Bharti उसे सुल्तान कहकर बुलाते थे। अपने हाथ से खरेरा करते, अपने हाथ से दाना खिलाते और देख देख कर खुश होते। सुल्तान से जुदाई का ख्याल भी उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। उनको वहम हो गया था कि
मैं इसके बगैर ज़िंदा ना रह सकूँगा।
वो उसकी चाल पर फरेफ्ता थे। कहते,
इस तरह चलता है जैसे ताउस ऊदी ऊदी घटाओं को देखकर नाच रहा हो।
गाँव के लोग इस मोहब्बत पर हैरान थे। बाज़ वक्त कनखियों से इशारे भी करते थे, मगर Baba Bharti को उसकी परवाह न थी। जब तक शाम को वो सुल्तान पर सवार होकर आठ दस मील का चक्कर ना लगाते, उन्हें चैन न आता। Kalhan उस इलाके का मशहूर डाकू था। लोग उसका नाम सुनकर थर्राते थे। होते होते सुल्तान की शोहरत उसके भी कानों तक पहुँची। शौक ने दिल में चुटकी ली। एक दिन दोपहर के वक्त Baba Bharti के पास पहुँचा और नमस्कार करके खड़ा हो गया। सफ़ा नंबर आठ। Baba Bharti ने पूछा,
Kalhan, क्या हाल है?
Kalhan ने सिर झुकाकर जवाब दिया।
आपकी मेहरबानी है। कहो, इधर कैसे आ गए? सुल्तान की शोहरत खींच लाई है। अजीब जानवर है, खुश हो जाओगे। मैंने बड़ी तारीफ़ सुनी है। इसकी चाल तुम्हारा दिल मोह लेगी। कहते हैं शक्ल भी बड़ी खूबसूरत है। क्या कहने, जो उसे एक दफ़ा देख लेता है उसके दिल पर उसकी सूरत नक्श हो जाती है। मुद्दत से तरस रहा था, आज हाजिर हुआ हूँ।
बाबा और Kalhan दोनों अस्तबल में पहुँचे। बाबा ने बड़े गुरूर से घोड़ा दिखाया। Kalhan ने हैरत से घोड़े को देखा। उसने हज़ारों घोड़े देखे थे, लेकिन ऐसा बांका घोड़ा उसकी निगाह से आज तक न गुजरा था।
सोचने लगा,
हम्म, किस्मत की बात है। ऐसा घोड़ा मेरे पास होना चाहिए था। इस फकीर को ऐसी चीज़ों से क्या निस्बत?
उसकी चाल देखकर Kalhan के सीने पर सांप लौट गया। वो डाकू था, उसके पास ताकत थी। उसने कहा,
बाबा साहब, इस घोड़े को तो मेरे पास होना चाहिए था।
ये कहकर वो चला गया। बाबा खौफजदा हो गए। अब उन्हें रात को नींद ना आती थी। सारी सारी रात अस्तबल की खबरगिरी में कटने लगी। हर वक्त Kalhan का खतरा लगा रहता था, मगर कई महीने गुजर गए और वो न आया। यहाँ तक कि Baba Bharti किसी हद तक बेपरवाह हो गए। सफ़ा नंबर नौ। शाम का वक्त था। Baba Bharti सुल्तान की पीठ पर सवार होकर सैर को जा रहे थे। यकायक एक तरफ़ से आवाज़ आई।
ओ बाबा, जरा एक मोहताज की बात सुनते जाओ।
आवाज़ में रक्कत थी। बाबा ने घोड़ा रोक लिया। देखा तो एक अपाहिज दरख्त के साए तले पड़ा कराह रहा था। Baba Bharti का दिल पसीज गया। बोले,
क्यों? तुम्हें क्या तकलीफ़ है?
अपाहिज ने हाथ बाँध कर कहा।
बाबा, मैं दुखी हूँ। मुझ पर मेहरबानी करो। रामावाला यहाँ से तीन मील के फासले पर है। मुझे वहाँ जाना है। घोड़े पर चढ़ा लो। परमात्मा तुम्हारा भला करेगा। वहाँ तुम्हारा कौन है?
बाबा ने पूछा,
दुर्गादत्त हकीम का नाम आपने सुना होगा। मैं उनका सौतेला भाई हूँ।
सफ़ा नंबर दस। Baba Bharti ने घोड़े से उतरकर अपाहिज को घोड़े पर सवार किया और खुद उसकी लगाम पकड़कर आहिस्ता आहिस्ता चलने लगे। अचानक उन्हें एक झटका सा महसूस हुआ और लगाम हाथ से छूट गई। जब उन्होंने देखा कि एक अपाहिज घोड़े की पीठ पर तनकर बैठा उसे दौड़ाए लिए जा रहा है तो उनकी हैरत का ठिकाना नहीं रहा। उनके मुँह से चीख निकल गई। ये अपाहिज Kalhan डाकू था। Baba Bharti कुछ देर खामोश रहे। उसके बाद पूरी कुव्वत से चिल्लाकर कहा,
जरा ठहरो ठहरो जरा।
Kalhan ने ये आवाज़ सुनकर घोड़ा रोक लिया और उसकी गर्दन पर प्यार से हाथ फेरते हुए बोला,
<laughs> बाबा साहब, ये घोड़ा अब ना दूँगा।
Baba Bharti ने करीब आकर कहा।
ये घोड़ा तुम्हें मुबारक हो। मैं तुम्हें इसकी वापसी के लिए नहीं कहता, मगर Kalhan, तुमसे सिर्फ़ एक दरखास्त करता हूँ। इसे रद्द न करना, वरना मेरे दिल को सख्त सदमा पहुंचेगा। बाबा, हुक्म दीजिए, मैं आपका गुलाम हूँ। सिर्फ़ ये घोड़ा ना दूँगा। अब घोड़े का नाम ना लो। मैं तुम्हें इसके बारे में कुछ ना कहूँगा। मेरी दरखास्त सिर्फ़ ये है कि इस वाकये का ज़िक्र ना होने पाए।
Kalhan का मुँह हैरत से खुला रह गया। उसे ख्याल था कि Baba Bharti उस चोरी की इत्तला पुलिस में देकर मुझे गिरफ्तार करा देंगे। वो सोच रहा था कि मुझे इस घोड़े को लेकर रूपोश हो जाना चाहिए। उसने Baba Bharti के चेहरे पर अपनी आँखें गाड़ी और पूछा।
बाबा साहब, इसमें आपको क्या खतरा है?
Baba Bharti ने जवाब दिया।
लोगों को अगर इस वाकये का इल्म हो गया तो वो किसी गरीब पर Aitbaar ना करेंगे।
और ये कहते कहते उन्होंने सुल्तान की तरफ से इस तरह मुंह मोड़ लिया जैसे उनका इससे कोई वास्ता ना था। Baba Bharti तो चले गए, मगर उनका फिक्रा Kalhan के कानों में अब तक गूंज रहा था।
Baba Bharti का ख्याल कितना ऊँचा है। अगरचे बाबा साहब को इस घोड़े से इश्क था, मगर आज उनके चेहरे पर जरा भी मलाल ना था। उन्हें सिर्फ़ ये ख्याल सता रहा था कि कहीं लोग गरीबों पर Aitbaar करना ना छोड़ दें। उन्होंने अपने जाती नुकसान को इंसानियत के नुकसान पर कुर्बान कर दिया। ऐसा आदमी आदमी नहीं, फरिश्ता है।
सफ़ा नंबर ग्यारह। रात की तारीकी में Kalhan Baba Bharti के घर पहुंचा। चारों तरफ सन्नाटा था। आसमान पर तारे टिमटिमा रहे थे। Kalhan सुल्तान की लगाम पकड़े आहिस्ता आहिस्ता अस्तबल के दरवाजे पर पहुंचा। दरवाजा खुला था। कभी वहां Baba Bharti लाठी लेकर पहरा देते थे। Kalhan ने आगे बढ़कर सुल्तान को उसकी जगह पर बांध दिया और बाहर निकलकर दरवाजा एहतियात से बंद कर दिया। इस वक्त इसकी आंखों में खुशी के आंसू थे।
सुबह होते ही Baba Bharti ने अपने कमरे से निकलकर सर्द पानी से गुस्ल किया। उसके बाद उनके पांव अस्तबल की तरफ इस तरह बढ़े जैसे कोई ख्वाब में चल रहा हो, मगर दरवाजे पर पहुंचते ही वो चौंक पड़े। उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। अब घोड़ा वहां कहाँ था? घोड़े ने अपने मालिक के कदमों की चाप को पहचान लिया और जोर से हिनहिनाया। Baba Bharti दौड़ते हुए अस्तबल के अंदर चले गए और अपने घोड़े के गले से लिपटकर इस तरह रोने लगे जैसे बिछड़ा हुआ बाप मुद्दत के बाद बेटे से मिलकर रोता है। बार-बार उसकी गर्दन पर हाथ फेरते और कहते थे,
सुल्तान, मेरा सुल्तान, अब कोई गरीबों की मदद करने से इनकार न करेगा। सुल्तान।
सफ़ा नंबर बारह।
मानी याद कीजिए।
खरैरा,
घोड़े के जिस्म की सफ़ाई के लिए एक तरह का ब्रश।
फरेफ्ता,
आशिक,
ताऊस,
मोर,
कनखियों से देखना,
नज़रें बचाकर देखना,
दिल मोह लेना मुहावरा,
दिल लुभाना,
सूरत नक्श हो जाना,
सूरत का दिल में बैठ जाना,
अस्तबल,
घोड़े बांधने की जगह,
बांका,
अलबेला सजीला,
निस्बत,
ताल्लुक,
ऊदी,
गहरे बैगनी रंग की,
सीने पर सांप लोटना मुहावरा,
हसद करना, किसी की बड़ाई बर्दाश्त न करना,
खबरगिरी,
खबर रखना, देखभाल,
मोहताज,
जरूरतमंद, हाजतमंद,
दिल पसीजना मुहावरा,
दिल नर्म होना, तरस खाना,
अपाहिज,
जिस्मानी तौर पर माजूर,
मुंह खुला रह जाना मुहावरा,
हैरान रह जाना, ताज्जुब में पड़ना,
रूपोश,
गायब,
मलाल,
अफसोस, रंज,
चाप,
कदमों की आहट,
आवाज में रक्कत।
रोने की सी आवाज़, रुहासी आवाज़, दर्द भरी आवाज़।
सफ़ा नंबर तेरह। सोचिए और बताइए। सवाल एक।
Baba Bharti अपना घोड़ा देखकर क्यों खुश होते थे?
सवाल दो।
Baba Bharti के घोड़े की चाल कैसी थी?
सवाल तीन।
Kalhan कौन था और बाबा उससे खौफजदा क्यों रहते थे?
सवाल चार।
Baba Bharti का घोड़ा देखकर Kalhan के सीने पर सांप क्यों लौट गया?
सवाल पाँच।
अपाहिज बनकर Baba Bharti से किसने मदद मांगी?
सवाल छः।
Baba Bharti ने Kalhan से क्या दरखास्त की?
सवाल सात।
Baba Bharti ने Kalhan से क्यों कहा कि इस वाक़ये का ज़िक्र किसी से ना करना?
सवाल आठ।
Kalhan ने Baba Bharti के बारे में क्या सोचकर घोड़ा उनके अस्तबल में बाँध दिया?
सवाल नौ।
अपने घोड़े को वापस पाकर Baba Bharti ने क्या कहा?
दिए गए जुमलों के बारे में बताइए कि ये सही हैं या गलत। एक,
Kalhan अपने इलाके का एक शरीफ इंसान था।
सही या गलत। दो,
जो भी बाबा के घोड़े को एक बार देख लेता, उसके दिल पर उसकी सूरत नक्श हो जाती थी।
सही या गलत। तीन,
Baba Bharti का घोड़ा इस तरह चलता था जैसे ताऊस ऊदी ऊदी घटाओं को देखकर नाच रहा हो।
सही या गलत। चार,
एक अपाहिज दरख्त के साए तले पड़ा आराम कर रहा था।
सही या गलत। पाँच,
लोगों को अगर इस वाकये का इल्म हो गया तो हर गरीब पर Aitbaar करने लगेंगे।
सही या गलत। छः,
Baba Bharti को हर वक्त Kalhan का खतरा लगा रहता था।
सही या गलत। सात,
घोड़े ने अपने मालिक के कदमों की चाप को नहीं पहचाना।
सही या गलत। दिए हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
लहलहाना,
फरेफ्ता,
खौफ,
मेहरबानी,
किस्मत,
मुद्दत,
बेपरवाह,
दरखास्त,
कुव्वत।
एहतियात। सफ़ा नंबर चौदह। अमली काम। खौफज़दा, खबरगीरी, बेपरवाह और रूपोश मुरक्कब अल्फाज हैं। मुरक्कब से मुराद ऐसा लफ्ज़ है जिसमें एक से ज़्यादा लफ्ज़ इस तरह मिल गए हों या मिला दिए गए हों कि उनसे एक ही मानी लिए जाते हों। इस तरह आप भी पाँच नए लफ्ज़ बनाइए। गौर कीजिए और लिखिए।
Baba Bharti,
दिल्ली,
गंगा,
लड़का,
घोड़ा,
दरिया,
रोशनी,
खुशी।
गुस्सा।
पहली किस्म के नाम ख़ास हैं। ये किसी ख़ास आदमी या किसी शहर या किसी ख़ास दरिया के लिए इस्तेमाल हुए हैं। इन्हें इस्म ख़ास या इस्म मुअर्फ़ा कहते हैं। दूसरी किस्म के नाम आम हैं कि कोई भी लड़का या कोई भी घोड़ा, कोई भी दरिया हो सकता है। इन्हें इस्म आम या इस्म नकरा कहते हैं। तीसरी किस्म के नाम किसी ख़ास हालत या कैफियत को ज़ाहिर करते हैं। इन्हें इस्म कैफियत कहते हैं। आप भी इन तीनों किस्मों के इस्म तीन तीन सोचकर लिखिए। गौर करने की बात।
पंडित Sudarshan उर्दू के मशहूर अफसाना निगार थे। उन्होंने कई दिलचस्प और सबक आमोज कहानियाँ लिखी हैं।
Kalhan डाकू Baba Bharti के घोड़े को धोखे से हासिल तो कर लेता है, लेकिन वो Baba Bharti के हुस्न अखलाक से मुतासिर होकर घोड़े को लौटा देता है।
हमें ये गौर करना चाहिए कि अच्छे किरदार के असर से बुरे लोग भी मुतासिर हो जाते हैं और वो अच्छा अमल करने की कोशिश करने लगते हैं।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का दूसरा सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक तीन आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.